20 साल बाद 37 से लिके भहुचर्चित रामनगर गोलिकान मामले में कोट ने फैसला दे दिया है मामले के 65 आरूपियों में से 49 आरूपियों को 77 वर्ष के कारवास के साथ 4,000 रूपय के जुर्मानी की सज़ा सुनाई गई है सभी आरूपियों को जेल भेज दिया गया है सभी आरूपियों के खिलाफ अलगलग 6 पर करणों में 32 धाराओं के तहत मामला दर्स किया गया था आपको बता दे कि 30 अगस्त 2022 को रामनगर में एक आदवासी युबक महेश कॉल 30 सामा ने मौत हुए थी मौत हुए थी किया था पुस्माटम अम्रत्रीवक डॉक्टरों ने पुस्मॉटम अमिरी किया था था पुस्के बाद अकुरुषित ग्रामेलों ने उग्रप्रोटर्शन भी किया उस समय शांति बहाल करने के दौरां तक कालीन कलेक्टा एस्पी समेथ पुलिस करने पर पत्राफ हुआ था आत्म रक्षा में पुलिस की और से भी वाइरिंग की गई इस घटना में दोनों ही पक्ष के दर्सनों लोग हैल हुए था जब कि तीन लोगों की पुलिस पाइरिंग में मौत भी हुई थी यह थी बिश साल पुराना केस है आज नियालाय सिरीमान दुटी अपरसतने अधिस अजीत कुमार तिर्की द्वारा सभी आरोपी गणों को जो की संग्या में उन्चास थे बिधि बिरुद्ध जमाव बलवा एवं जन से मरने की नियत से हमला करने का आरोपी पाते हुए उक्तधाराओं में दोस्री ठहरा करके सभी आरोपियों को साथ साथ साल की कथोर कारावास और प्रतेक को चार चार हाजार रुपए अर्थिसन से दंदित किया गए